नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे पंचायत चुनाव के बारे में। बिहार में पंचायत चुनाव जारी है और इस बार का पंचायत चुनाव सबसे लंबे समय तक चलेगा। 2021 में जारी पंचायत चुनाव में कई तरह के बदलाव किए गए हैं। इस बार हो रहे पंचायत चुनाव की सराहना देश के कई राज्यों में की जा रही है। मंगलवार को दिल्ली और चंडीगढ़ से टीम पहुँची, जबकि इससे पहले उड़ीसा और गुजरात के राज्य निर्वाचन आयोग की टीम जो है पंचायत चुनाव हो रहे तकनीक के उपयोग को देख रेख के लिए जो है यहाँ आई थी बिहार में। प्रदेश में पहली बार पंचायत चुनाव में ही ओआरसी मशीन, मतदाताओं की पहचान के लिए बायोमेट्रिक मशीन और मतदान के समय लाइव वेबकास्टिंग की व्यवस्था की गई है। यह तकनीक अन्य राज्यों के राज्य निर्वाचन आयोग को पसंद आ गई, इसलिए टीम बिहार में मुआयना कर रही है। बता दें कि दिल्ली और चंडीगढ़ राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव संदीप मिश्रा और तकनीकी विशेषज्ञ विशाल जैन के नेतृत्व में टीम पटना पहुँची है। प्रदेश में ऑप्टिकल करेक्टर रिऑर्गेनाइजेशन यानी कि ओसीआर मशीन का चुनाव में इस्तेमाल किया जा रहा है। इस मशीन के सहारे मतगणना केंद्र पर निगरानी की जा रही है। ओसीआर मशीन की विशेषता है कि मतगणना के समय किसी ईवीएम में कितना वोट किस प्रत्याशी को मिला है, इसकी लाइव जानकारी ली जा सकती है। बता दें कि यह प्रयोग नया है। बता दें कि इससे पहले उड़ीसा और गुजरात से आई टीम पटना से लौट चुकी है। टीम ने राज्यों में होने वाले पंचायत चुनाव और विधानसभा चुनाव में नई तकनीक का इस्तेमाल करने पर सहमति जताई है। इधर अधिकारियों का कहना है कि पंचायत चुनाव में नई तकनीक कितनी कारगर है, इस तकनीक से फर्जी मतदाताओं को मतदान केंद्र पर ही रोकने के लिए इस बार बायोमेट्रिक मशीन का इस्तेमाल किया जा रहा है। बता दें कि इस मशीन में अंगूठा लगाने के साथ ही मतदाता की पहचान हो जाती है, यह मतदाता सही है या नहीं। बता दें कि इस बार जारी पंचायत चुनाव में चयनित मतदान केंद्रों से लाइव वेबकास्टिंग भी की गई, जिसे जिला और राज्य स्तरीय अधिकारी भी ग्रामीण इलाकों की स्थिति पर नजर रख रहे थे। इसके साथ साथ दूसरे राज्यों से आई टीम यह भी देख रही है कि एक साथ पाँच बैलेट यूनिट और कमांड यूनिट कैसे काम कर रही है। आपको बता दें कि यह देश में सबसे पहला प्रयोग है। इसमें बैलेट पेपर के साथ साथ ईवीएम का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। इस बार के पंचायत चुनाव में मतदान केंद्रों की स्थिति के लिए लाइव वेबकास्टिंग मतगणना पर नजर रखने के लिए ओसीआर मशीन का इस्तेमाल, फर्जी मतदाताओं की पहचान के लिए बायोमेट्रिक मशीन, प्रत्येक मतदान केंद्र पर एक साथ ईवीएम और बैलेट पेपर का इस्तेमाल किया गया है। पंचायत चुनाव में फर्जी वोटरों को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग एक्शन में है। वह लगातार इन्हें पकड़ने की कोशिश करती रही है, जिसका नतीजा हमने बायोमेट्रिक के रूप में देखा। इसमें शुरुआती चार चरणों में सत्तर हजार से अधिक लोगों की पहचान की गई। ऐसे में अब आयोग पीठासीन पदाधिकारियों से यह पूछ रही है कि आप बताएँ कि इसमें से कितने ऐसे लोग हैं जो गलत तरीके से मतदान करने के लिए लाइन में लगे थे। बता दें कि बिहार में जारी पंचायत चुनाव निर्वाचन आयोग के लिए टेढ़ी खीर बनता जा रहा था। चुनाव में देरी आयोग के लिए सबसे बड़ी परेशानी, उसके बाद एक साथ छह पदों के लिए चुनाव कराना यह मुश्किल था, उसके बाद ईवीएम में मतदान कराना, हालाँकि काफ़ी मंथन के बाद ईवीएम और बैलेट पेपर पर मतदान को लेकर स्वीकृति बनी और अब इस मॉडल को देखने के लिए देश के अन्य राज्यों के अधिकारी आ रहे हैं ताकि वे अपने यहाँ भी इस तरह के तकनीक का इस्तेमाल कर सके। तो इस तरह से कह लें कि बिहार निर्वाचन आयोग जिस तरह से पंचायत चुनाव करवा रहा है वह देश के लिए एक मॉडल बनता जा रहा है। और एक तरह से कह लें जिस तरह से चुनाव की निगरानी हो रही है, एक तरह से कह लें जिस तरह से बोगस वोटरों से बचा जा रहा है और कैसे उसकी पहचान की जा सके, इन सब चीज़ों की जो है बिहार सरकार अपने तकनीक के माध्यम से तकनीक का इस्तेमाल करते हुए उनकी पहचान कर रही है। बिहार और बिहार से जुड़े हुए और भी ऐसे इन खबरों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।